यार कुछ मूवीज़ बहुत ज़्यादा मतलब सम हाउ इमोशनल भी होती है। मैं I must say that कि अभी एक फ़िल्म है और इसको लेके अगर मैं बात करूँ ना दोस्तों ऑनेस्टली स्पीकिंग दिस लड़की के एजुकेशन को लेके और शादी, दहेज वगैरह को लेके इन लोगों ने बहुत सीरियस टॉपिक रखा है। फ़नी वे में कुछ मामलों में you can say that story line थोड़ी फ़नी भी ऑब्वियसली रखी इन लोगों ने। Light comedy but serious message ये मैं कह सकता हूँ। एक लड़की जिसको मैट्रिक करना है, उसके पापा भी एग्री कि जब तक वो शादी नहीं करेगी तब तक वो शादी नहीं करेगी। एक लड़का जो उसको देखने आया है विदाउट दहेज और उसको वो पसंद भी है बट uh, क्योंकि उसको भी वो मतलब उस लड़के का लड़के को नहीं बट उस लड़की को मैट्रिक करना है तो इनको रुकना पड़ेगा। लड़के के घर वाले नाराज़ हो जाते हैं कि भाई हम ना ही दहेज वहेज मांग रहे तो भी ये इतना एटीट्यूड के साथ कि भाई इनको पढ़ना है एंड ऑल मतलब देखो मेंटेलिटी का फ़र्क दिखा है और वो लड़का अब सीरियस है उस लड़की को लेके तो वो मिलते भी है और लड़की के साथ ऐसा क्या हो जाता है कि भाई आ, मतलब वो मैट्रिक होगी या नहीं वो भी एक सवाल है और ऐसा क्या बवाल मच जाता है चीटिंग वीटिंग वाला केस उस लड़की पे कोई इल्ज़ाम वगैरह आता है। तो मैं एक शॉर्ट में बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा स्टोरी मैं रिवील ना करूँ तो आगे क्या होगा क्या नहीं और डिफ़िकल्ट हो गई फिर उसकी लाइफ। हालांकि लव लाइफ ठीक ठाक चल रही थी बाद में उनकी भी बट आगे क्या होगा और गांव का मसला है तो समहाउ तो समझो आपकी मतलब क्या होगा उसके करियर का। और बाद में उसको टॉन्टिंग वॉन्टिंग होती है कि हाँ टिपिकल कि भाई लड़की ने नहीं सीखना चाहिए एंड ऑल टाइप्स मतलब समझ रहे हो ना आप। तो यार ये बहुत ही ज़्यादा एक मैं कहूँगा एक अच्छे टॉपिक पे ये फिल्म है। अब I don't know कि लोग कितने इस फिल्म को करेंगे सपोर्ट। बाय द वे कलाकारों ने यार एक अच्छा अभिनय किया है यार, मतलब मैं सच्चे दिल से बोलूँगा, सब नहीं, it's not like that only one, सच में एक अलग और स्टोरी राइटर की भी तारीफ़ है यार यहाँ पे कि यस आपको हंसाती भी है फिल्म, सीरियस मैसेज भी देती है और एक तरीके से उन कैरेक्टर से आपको कनेक्ट भी करवाती है। यही तो चाहिए भाई फिल्म में, मस्ट वॉच है बॉस। बट देखते पब्लिक कैसे करेगी सपोर्ट या नहीं, उन पर है अब।